नमस्कार, मैं विनीता महतो तहे दिल से आप सबों का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल में, जिसका नाम है Vini's world. यहाँ पे हम थोड़ा चिट चैट, थोड़ा गॉसिप, फन, फ़ूड, एंटरटेनमेंट सभी के ऊपर चर्चा करते हैं। लेकिन जो भी मेरे फ्रेंड्स नए हो, मुझे सब्सक्राइब नहीं किए हो, friends please subscribe my channel and hit the bell icon. Friends, जैसे कि हम सबों ने एट मार्च को वुमेंस डे बनाया और ये वीक तो सेलिब्रेशन का है ही, तो थोड़ी सी बातें, थोड़ी सी चर्चा आ, हम औरतों के लाइफ में क्या होता है, क्या नहीं होता है, कुछ बातें, कुछ बातें, कुछ अनकही बातें, कुछ सोच भरी बातें, कुछ बे बेफिक्री भी भरी बातें, कुछ प्यार भरी बातें, कुछ टकरार भरी बातें, कुछ आपकी बातें, कुछ मेरी बातें और कुछ हम सबकी बातें। आज बस बातें ही लेके आई हूँ मैं और उम्मीद करती हूँ आप लोग को बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि दिल के कोने में कहीं एक छोटा सा, एक बहुत ही मासूमियत भरा एक छोटा सा नन्हा मुन्ना सा बच्चा हम सबके दिल में रहता है। और जैसे ही शायद हम मैरिड करके एक नए लाइफ में आते हैं तो शायद हमारी पूरी ही लाइफ चेंज हो जाती है। आ, सबसे पहले तो औरत, मैं एक <laughs> वो कहना चाहूँगी, एक दो दो पंक्तियाँ कहना चाहूँगी। सभी कहते हैं कि औरत का कोई घर नहीं होता। कुछ लोग कहते हैं कि औरत का कोई घर नहीं होता। यकीन है मेरा कि औरत के बिना कोई घर घर नहीं होता। न जाने क्यों माँ कहती है, बेटी तुम तो पराई घर जाने वाली हो, और सास कहती है तुम तो पराये घर से आई हो। तो अभी तक हमें ये समझ में नहीं आया कि अच्छा हमारा रियल घर कौन सा है। और मैं ये समझती हूँ being a married woman life तो पूरी चेंज हो ही जाती है, लेकिन हम सबके हो जाते हैं। हम अपने फादर के, मदर के, हर रिलेटिव के हम अपने हो जाते हैं। फिर शादी होती है, हम हस्बैंड के अपने हो जाते हैं, अपने सास ससुर के हो जाते हैं, और बहुत सारे शादी होते ही बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाती है, हम सबके हो जाते हैं। लेकिन न जाने क्यों कोई हमारे हो पाते हैं या नहीं। ये तो शायद एक बहुत बड़ा आ, अपने आप में एक सवाल है। और ये सवाल मैं कहने को तो आ, औरत क्या मर्द भी बहुत सारे आ, रोल अपने आप में वो आ, एक ही ज़िंदगी में पता नहीं कितने सारे रोल प्ले करता है। मैं ये नहीं कहती हूँ कि आ, मर्द का कोई लाइफ में रोल नहीं होता है, लेकिन एक औरत औरत जो है, औरत अपने आप में एक सृष्टि रच सकती है, औरत अपने आप में एक संसार है। वो मर के भी एक दू, दूसरा जीवन देती है, तो उससे बड़ी वो तो जीवनदायिनी है ही, और इससे बड़ा तो कोई कोई सच हो ही नहीं सकता।
लेकिन जो भी एक एक रिलेशन को जितने अच्छे से वो महसूस करती है, जितने अच्छे से निभाती है, शायद ऐसा मर्द कोई कोई भी मर्द ऐसा कर नहीं सकता। हालाँकि लाइफ में दोनों की ही इम्पोर्टेंस उतनी ही है। मैं कभी ये नहीं कहूँगी कि हाँ औरत का पल्ला भारी है या मर्द कमज़ोर है या औरत कमज़ोर, मैं ये नहीं कहती। लेकिन हाँ हमें हमें सृष्टि ने ऐसा बनाया ही है। हमारी संरचना संरचना ही ऐसी है कि हमारा जो एक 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 जो दायरा है वो बहुत बड़ा कर दिया है और देने का दायरा। हम बेटी होके न जाने अपने <clears throat> माता पिता को कितना ही प्यार देते हैं, कितना ही आ, वो हमसे कितना लाड लड़ाते हैं, भाई को स्नेह देते हैं और छोटे भाई को बहुत ही रेस्पेक्ट भरे नज़रों से देखते हैं बड़े भाई को। और शादी होती है तो सारी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी डेडिकेशन अपने पत, अपने पति को देते हैं, बहुत सारा रेस्पेक्ट अपने सास ससुर को देते हैं और बच्चों को फिर अगेन बहुत प्यार देते हैं। तो कहीं एक बेटी, एक बहन, then फिर एक वाइफ, उसके बाद से एक मदर, ये एक एक सीरीज़ हो जाता है। लेकिन इस इस सारे सीरीज़ को, इस सारे रोल को प्ले करने में कहीं ना कहीं हम शायद गुम से हो जाते हैं, कहीं ना कहीं हम शायद खो से जाते हैं और अपने आप हम क्या हैं शायद इस बात को बहुत सारी औरत समझ नहीं पाती। लेकिन ज़माना जो है वो बदल रहा है। हम, हमारे में इतनी ज़्यादा क्वालिटी है, हमारे में इतनी ज़्यादा सहन शक्ति है, हमारे में इतनी ज़्यादा धैर्य है कि हम ये सारे रोल को प्ले करते हुए हम सब कुछ कर सकते हैं, अपने आप को प्रूव कर सकते हैं और जो हम करना चाहे वो कर सकते हैं। पहले की लाइफ और थी और आजकल तो और ज़माना भी बदल रहा है। पहले की ज़माने की बात कुछ और थी और अभी के ज़माने की बात कुछ और है, लेकिन ज़माना कोई भी हो, अपने आप को कभी खोना नहीं, अपने आप को कहीं मारना नहीं और अपने आप को एक एक पिंजरे में कैद मत कर लेना, मेरा ये मानना है। और सारे फ्रेंड्स से मुझे यही रिक्वेस्ट है कि आपको जो पसंद आए, आपको जो पसंद आए, आपको किसी को डेफिनेटली बता सकते हैं, लेकिन हाँ वो जो अधिकार है कि हमें क्या करना है, और अगर आप सही हो, गलत की मैं बात नहीं कर रही हूँ, गलत की तो मैं कभी भी सराहना करती नहीं, लेकिन अगर सही है और आपने आपको प्रूफ करना चाहते हो तो निकल पड़ो, मंजिल आपके और मंजिल के और निकल पड़ो, और जो मंजिल है वो आपकी डेफिनेटली कदम चूमेगी, ये मैं मानती।
एक मैरिड लाइफ में जब एक बच्चा आता है तो न जाने कितनी औरतें अपने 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 सपनों को, अपने इच्छाओं को सेक्रीफाइस करके उस बच्चे को पालने में लग जाती हैं। तो ये तो हमारी फितरत ही है आ, लेकिन आ, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये मर्द की भी होती है। उन्होंने अपनी इच्छाओं को नहीं मारा, उन्होंने अपने सपनों को नहीं मारा, लेकिन ये शायद हम में बहुत एक बहुत ही बड़ा गुण है जो अपने इच्छाओं को, अपने सपनों को मार के भी हम बहुत खुश रहते हैं और दूसरों के खुश खुश खुशी में ही हम अपने आप को बहुत ज़्यादा खुशनसीब समझते हैं। तो ये तो रही हमारी क्वालिटी। और प्लस मैं तो ये कहूँगी कि जो भी जो चाहते हो लाइफ में, गलत अगर नहीं कर रहे हो, सही कर रहे हो तो निकल पड़ो। और जो जहाँ से भी हो, ज़रूरी नहीं है कि बहुत बहुत ज़्यादा हर चीज़ को करने में आपको बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन पैशन बहुत बड़ी बात है। अगर आप में पैशन है तो आप डेफिनेटली निकल पड़ो और मंजिल आपके कदम चूमेगी, डेफिनेटली कदम चूमेगी। एक अपनी लाइफ की मैं इंसिडेंट आपके साथ इस वीडियो में ऐड करना चाहूँगी कि आ, मैं एक लड़की हूँ, मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत अच्छी तरह से पाला, जैसे एक लड़के को पालते हैं मुझे भी वैसे ही पाला, किसी चीज़ की कभी कमी नहीं की। आ, मैं बहुत फॉर्चुनेट रही हूँ, उनका प्यार मेरे साथ रहा और मैं उनको दिल खोल के प्यार करती हूँ। और बहुत ही अच्छे तरीके से मेरा जो शादी का पहले का टाइम था बहुत ही अच्छा था। इन the mean time मैं ये भी ऐड करूँगी कि शादी होने के बाद जब मैं अपने ससुराल गई तो मेरी जो फर्स्ट मेंटालिटी थी कि मैं सबको होल हार्टेडली एक्सेप्ट करूँगी, चाहे वो कोई भी हो, मैं किसी को डिसरिस्पेक्ट नहीं करूँगी। लेकिन उधर का जो प्यार था वो बहुत बहुत ज़्यादा था। मेरे मेरे इन लॉज ने मुझे बहुत अच्छे तरह से welcome किया, बहुत अच्छे तरह से प्यार दिया और अभी भी मैं ये दावा कर सकती हूँ कि <laughs> मैं ही उनकी फेवरेट हूँ। और मैं ये कहती हूँ कि प्यार देने से कोई छोटा नहीं होता, ये तो एक मेरी फैमिली की मैटर है। तो मैं ये कहती हूँ कि अब अगर आप प्यार दोगे तो आपको इन रिटर्न आपको प्यार ही मिलेगा, देर मिले सवेर मिले लेकिन मिलेगी ज़रूर। और मैं ये कहती हूँ जब वो आपको प्यार देंगे तो दिल खोल खोल के, भर भर के, छप्पर फाड़ के आपको प्यार देंगे। तो डोंट डिसरिस्पेक्ट एनीबडी. आपके लाइफ में कोई भी हो, कैसा भी हो, कहीं भी हो, आप उसको कभी डिसरिस्पेक्ट मत करना। आप हमेशा उसको प्यार और रेस्पेक्ट से ही देना। देखना आपकी झोलियों में हमेशा प्यार ही प्यार रहेगी। और यही हमारी फितरत है और इस फितरत को कभी हम चेंज नहीं करेंगे, I swear. और अब भी ये कसम खाऊं, क्योंकि जो जहाँ है, जो जैसा भी है, उसको उतना ही प्यार दो जिसके वो लायक है। अगर हमारे इन लॉज अगर हमारे रेस्पेक्ट के लायक है, डेफिनेटली उनको दो।
हाँ ये कोई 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 भी क्योंकि पेरेंट्स जो होते हैं पेरेंट्स को जो हम प्यार देते हैं वो तो शायद ही हम किसी दूसरे को वो जगह दे नहीं सकते। लेकिन हाँ अपने इन लॉज की भी एक बहुत ही स्पेशल जगह है उनको भी रेस्पेक्ट दो उनको भी बहुत प्यार दो। वो देर दे या सवेर दे देंगे ज़रूर। ये मेरे मेरी आपसे हाँ एक प्रॉमिस है कि यस इन रिटर्न आपको ढेर सारा प्यार मिलेगा और जब वो आपको प्यार मिलेगा तो बहुत सारी छोटी चीज़ें जो है लाइफ में नेगलेक्ट भी हमें करनी पड़ती है और मुझे लगता है करनी भी चाहिए। तो मैं ये समझती हूँ कि आदमी और दोनों ही इम्पोर्टेंट है लेकिन हाँ आ, आ, उनके उनका जो इम्पोर्टेंस है वो दिखता है और शायद हमारे इम्पोर्टेंस नहीं दिखता है और अगर जिस घर में अगर नहीं दिखता है तो आज से नहीं अभी से अपनी इम्पोर्टेंस दिखाना शुरू करो क्योंकि जिस दिन आप दो रोटी घर पे नहीं बनाओगे कोई खाना नहीं खाएगा और जिस दिन ये करना शुरू कर दोगे दो दिन नहीं बनाओगे उनका अकल है अपने आप ठिकाने आ जाएगी। <laughs> तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। प्यार से कभी प्यार से कभी टकरार से कभी हार के कभी जीत के कोई बात नहीं सब आपके ही है। और आ, मैंने लास्ट फर्स्टली भी ये कहा था हम तो सबके हो जाते हैं कोई हमारा हो पाता है या नहीं ये तो बहुत ही आ, बहुत ही बड़ा सवाल है। कोई बात नहीं अपने सबको अप, अपना बनाते चलो डेफिनेटली सब आपके हो जाएँगे। उम्मीद करती हूँ मेरी ये छोटी सी चिट चैट आपको अच्छी लगी होगी। मेरी कुछ बातें समझ में आई होगी, कुछ बातें ना भी समझ में आ सकती है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Please like, share, comment and subscribe my channel. मैं विनीता आपसे अलविदा लेती हूँ, मिलती हूँ किसी नेक्स्ट एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए be happy and make others happy.